एलो एवरिवन यह है मैं नधिंग फोन वन और इस फोन को यूज किये हैं मज़े कभी 15 दिन हो चुके है इस फोन के उपर आल्रेडी मैं दो वीडियो बना चुका हूँ एक अंबॉक्सिंग वीडियो और दूसरे इस फोन में क्या क्या इसूस है उसके उपर मैंने वीडियो बना यह है एब मेरे चैनल पर जा के देख सकते हैं कि आज यह वीडियो शिर्फ इस फोन के एपर ऊपर होगा इस पाइस के फोटोस कैसे आते हैं अलग-अलब चंदिशन में इस फोन में दो ही में का आता है camera चलो start करते है इस वीडियो को सबसे पहले आपको दो option आते है normal photo kitchen में 12 Megapixel और 15 Megapixel और मैंने दोनों में mix photos की चीए और दोनों में photos बहुत अच्छी आती है एकदम real आती है एकदम real colors आते है green एकदम green आता है अब देख सकते है photos काफी अच्छी आती है मैंने भी इस phone को camera की वज़े से ही लिया था पर मेरे को इसका camera काफी impressive लगा अपने मेरा last video देखा होगा उसमें मैंने बताया था कि मेरे camera में dust particle है लेकिन उसकी वज़े से camera में कोई issue नहीं आ रहा photos एकदम अच्छे आ रहे है यह एक ultra wide photo और यह एक normal photo और एक दूसरा ultra wide photo और ultra wide photo में काफी सारा area cover कर देता है जो कि अच्छी बात है और अभी आप देख रहे है एक portrait photo और एकदम अच्छे दे photos कीचता है portrait में जयताने की कहीं भी blur कर देता है से इस जो object है इसके पीछे वारा portion नहीं blur करता है तो बात करें macro photos की वह भी काफी अच्छे आते हैं इस phone का macro भी काफी अच्छे photos कीच लेता है इस phone के दोनो camera sensor काफी अच्छे photos कीचते है अब बात कर ले video recording की इस phone में आप पीछे 4K 30fps से निकाल सकते है video और ये video मैंने 4K में ही निकाली है और इस phone का camera एकदम stable है जदे shake नहीं कर रहा है अब देख सकते हैं मैं सीडिया चल रहा हूँ फिर भी camera घिल नहीं रहा और अब आगे सारी YouTube videos मैं इसी phone से shoot करूँगा और इस phone की video recording में आप 10x सक zoom कर सकते हो और मैंने एक रात को भी video बनाई थी flashlight on करके इसकी phone की video recording भी काफी अच्छी है इसका camera एकदम stable रहता है और यह video 1080 60fps पर इस phone के camera को test करने के लिए ने बाहर अलग अलग जगह पर गया था photos कीचने है और इस phone से आप slow-mo video पी record कर सकते है इससे आप time-lapse ही बना सकते है और अब बात कर लेते night mode की इस पर night mode सबसे अच्छा लगा है मुझे एकदम dark photos में भी यह light डाल देता है अब देख सकते हैं यह photo में कुछ नहीं दिख रहा है तिर्फिक नलका दिख रहा है और night mode से photo कीचने के बाद नलका एकदम clearly visible हो रहा है इस पर भी आपको gate दिख रहा होगा लेकिन night mode में photo कीचने के बाद gate एकदम clearly visible है इस photo में भी आपको chair दिख रही होगी और night mode में खिचने के बाद chair एकदम clearly visible है और मैं terrace पर भी कई जाके photos कीचे moon और stars के उसमें भी यह phone एकदम अच्छे से perform कर रहा है स्टार्ड्स आप देख सकते है clearly visible है इस camera का zoom ठीक perform करता है यह मैंने moon के तरफ जूम किया है इस phone का front camera भी अच्छे का से photos कीच लेता है और front से भी आप night mode में खीच सकते है photos और night mode में photos काफी अच्छी आती है front से और front से बात करें video recording की आप 108030 fps तक shoot कर सकते है और front से भी अच्छी recording करता है यह आपको photos अच्छे लगे होंगे और अगर आप कुछ पूछना है camera के बारे में आप नीचे comment में बूच सकते है तो आपको मैं इस phone का camera कोल के दिखा देता हूं कि कैसे आपको features मिलते हैं अब देख सकते हैं आपको दो option मिलेंगे 12 megapixel है 50 megapixel उसके बाजू में आप glyph lights on कर सकते हैं और एक बार tap करने पर flashlight on हो जाती है और उसके बाजू में यह ultra white का option है और phone की video recording की quality काफ़ी अच्छी है और आप ultra white से भी video record कर सकते हैं उसके बाजू में slow mo का option है और यह कई सारे option और overall बात करें इस phone की camera की और इस phone की camera काफ़ी अच्छी है काफ़ी अच्छे photos और वीडियो निकलते हैं और अगर आपको यह phone लेना है especially video और photos के लिए तो आप बिलकुल ले सकते हैं और अगर आपको यह 26,000 मिलता है तो आप बिलकुल ले ले 25,000 में ऐसा कोई phone नहीं जो की इतने अच्छे photos और वीडियो निकालता हूँ और मैं आपको एक photo दिखाता हूँ इसको मैंने 50 मेगा पिक्सल पर क्लिक किया है अब जूम देख सकते हो यह भी photo spot नहीं रहे clear है तो बस यही था वीडियो में अगर आपको कुछ पूछता है आप नीचे comment में पूछ सकते हैं अगर आपको कोई feedback देना है तो आप नीचे comment में दे सकते हैं कि मैं और क्या better कर सकता हूँ कि मैं आपको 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 क